तो सबसे पहले बात करते हैं Zimins के Disforcer के Overview के वारे में तो Freestanding category से ये model है जिसे हम लोग Standalone Appliance भी कहते हैं इसके अगर मैं Series की बात करूं तो IQ500 Series का model है 14th place setting के साथ इसके अगर मैं model number की बात करें तो SN25HI00Vis का model number है इसके लुक की बात करें तो silver inox finish के साथ ये आपको model दिखता है अगर मैं MRP की बात करूं तो 67990 का MRP है और इसका कुछ display control panel आपको कुछ इस तरीके का दिखता है तो काफी premium दिखता है काफी stylish दिखता है इसका control panel मात करते हैं इसके इंटी दिखता है तो टोटल तीन तरीके का बास्केट इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है सबसे तॉप के आपको मिलेगा इसमें cutlery drawer तो जितना भी cutlery है आप अपना easy risk के अंदर बिछा के रख सकते हैं बहुत साना cutlery drawer के अंदर आपको इसली आ जाता है इस cutlery drawer में आप चाहें तो आप कॉफी के मर्क्स, तीर के मर्क्स या पने छोटे वाले बाल्स है आप इसमें इसली प्लेस कर सकते हैं आप चाहो तो इस वाली middle toilet tray का फाइल भी आप एजस्ट कर सकते हैं तो तीन स्टेज का इसमें height adjustment का आपको option मिल जाता है तो बात करते हैं इसके bottom drawer तो bottom drawer basically हमारा जितने ही heavily spanish disease है जितने भी बड़े utensils है कुकर कड़ाई पतीले भगोने उस सारा utensils आप इसमें easily place कर सकते हैं टोटल दो इस पर आम से इन दोनों बासकेट के बीच में आपको देखने को मिल जाते हैं तो जो कि आपका पानी का जो फ्रो होता हूं दोनों इस पर आम से आपको देखने को मिलता है तो पर बात करों तो एक अदिसर शाइव बीच्रम यह अपको देखने को मिलता है जो आपका इफेक्ट प्रोवाइड करता है लुद्टा अधर पर अच्छी से यृवशा क अधि झाल झाल फिर हम बात करते हैं इसके कुछ new advanced feature के बारे में तो home connect का feature अब आपको Siemens के dispenser में इंडिया में भी देखने को मिलेगा तो जितना भी dispenser आप Siemens का आएगा वो IoT enabled dispenser है Internet of Things आप इसके dispenser के साथ home connect app के थुरू communicate कर सकते हैं अपने smart watches से, android से, apple से, fit with, google and Alexa voice के साथ इन सारे platform का use करके हम अपने dispenser को command कर सकते हैं उनको operate कर सकते हैं और उसको use कर सकते हैं फिर हम बात करते हैं इसके washing program की तो total seven washing program इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं जिसमें से पहला मिलता है आपको intensive कडाई 70 degree यह basically program design किया गया है जितने भी आपके heavily soil disease और बड़े बरतन है उनके लिए like cooker, कडाई, पतीले, भगोने उस सारा utensil आप 70 degree hot water में wash and dry दोनों चीज़े आपको इसमें मिल जाती हैं then second आता है आपका speed 65 degree यह rapid program है 59 minutes का जिसमें disposer 65 degree temperature के अंदर proper आपको washing and drying दोनों चीज़े इसमें provide कराता है third आपको मिलता है glass care का glass 40 degree का यह program है जिसमें 40 degree temperature के अंदर जितने भी आपके expensive crockery and wine glasses है उसको proper तरीके से और बहुत carefully तरीके से wash करता है ताकि उसका shine maintain दे और crockery आपका damage ना हो then fourth आपका आता है auto 45 to 65 degree यह mixed load program है आपका सभी तरह के utensils के लिए और यह वाला program सबसे ज़्यादा dishwasher के अंदर यूज होता है इसमें आपको wash and dry दोनों चीज़ें आपको easily मिल जाती है then fifth आपका eco 50 degree यह economical program है power saving program है अगर आपके पास समय है बरतंद होनेगा तो हमेशा इस वाले program को use कीजिए यह program recommended है इस program की health से आप अपने power भी consume कम हो जाएगी plus dishwasher का life भी better रहेगा और आपके जो washing and drying quality वो भी improve हो जाएगी then sixth मिलता है आपको pre rinse का utensil अगर आपको अभी wash नहीं करने तो आप उसको pre rinse करके 15 minutes के अंदर आप छोड़ सकते हैं और dishwasher के अंदर ताकि बात में आप उसको wash कर सके seventh इंद आपको मिलता है इसका favorite का program यह customizable program है जिसमें आप अपने accordingly timing अगरा temperature अगरा सब कुछ adjust कर सकते हैं अपने dishwasher में और बार बार आपको program set करने का जुरत नहीं आप अपना वो program favorite में जाके आपका save रहेगा तो वहीं सा आप उस program को आप बार बार यूज कर सकते हों दिना बात करते हैं इसके special wash option की तो total six special wash options के अंदर आपको देखने को मिलते हैं इसमें से पहला मिलता है hygiene plus hygiene plus wash option आप किसी भी program के साथ add on कर सकते हैं इसके add on करते ही जब dishwasher अपने final rinsing mode पे जाएगा तो वह 10 minute के लिए 70 degree का temperature continuous maintain करेगा जिसकी help से आपका जितना भी bacteria और germs से वो 99.9% केल हो जाएगा तो और ज्यादा hygiene results आपको इसमें देखने को मिल जाएगे second आपको मिलता है इसमें intensive zone customer के मने में एक doubt रहता है कि मेरा delicate item और मेरा heavily soiled item अगर मैं एक साथ wash करूँगा तो क्या वो damage होने के chances रहेगा की नहीं रहेगा जी नहीं अगर आप Siemens के dispenser के अंदर intensive zone को option को add करते हैं किसी भी program के साथ तो dispenser के अंदर क्या होगा कि जितना भी आपका जो delicate item है वो आपने upper वाले basket में रखना है और जितना भी आपने बड़ा utensils है वो आपने lower basket में रखना है dispenser का जो penetration power है वो lower basket के तरफ ज़्यादा होगा और upper वाश्यादा कम होगा तो upper basket को बहुत smoothly बहुत carefully wash करेगा और lower वाले basket को बहुत strong तरीके से wash करेगा यह कैसे काम करता है आए इस वीडियो में देखते हैं करें देखते हैं करें थार्ड आपको मिलता है इस पीड परफेक्ट प्लस इस पीड परफेक्ट प्लस वाश ओप्शन आप किसी भी प्रोगा के साथ एड कर सकते हो जिसमें यह आपका 50% टाइम जो है रिडियूस हो जाता है और इसकी हैल्थ से यह फास्ट डिस्वासर बन जाता है इंडिया का देन फोर्थ आता है इसका हाफ लोड अगर आपके पास कम गंदे बरताने और कम क्वांटिटी में बरताने और आप चाह अगर आप अपना प्लास्टिक का युटेंसिल आप इसमें वाश कर रहे हो आप चाहते हैं आपका ड्राइंग का एफिशेंसी बढ़ जाए तो आप एक्स्ट ड्राइग का प्रोगाम आप चूज कर सकते हो अपने वशिंग प्रोगाम के साथ देन फिर तो आपको मिलता है इसमें remote start remotely आप अपने dispenser को start कर सकते हैं उसको operate कर सकते हो फिर हम बात करते हैं इसके कुछ other features के बारे में तो program remaining time indicator का feature इसके इंदा आपको देखने को मिलता है इसके display में आपको programming का timing शो करता है salt refill indicator है rinsate refill indicator आपको देखने को मिल जाता है इस दोनों चीजें जैसी आपके dispenser हो 24 गंटे के अंदर कभी भी नेक्स हम बात करते हैं इसके रैकमेटिक थ्री स्टेज बास्केट के बारे में जिसमें मैं अपने जो आपर बास्केट वाला जो ड्रॉर है उसका मैं हाइट एजस कर सकता हूँ तीन लेविल तक ताकि जो मेरे बल्की डिसेज वह बॉटम वाले बास्केट में इसली आ जाएं और जितने भी मेरे हाई लॉंग स्टीम ग्लासेज होते हैं वह मेरे अपर वाले बास्केट में आ जाएं यह कैसे वक करता है आई इस वीडियो में देखते हैं दोसेज असिस का फीचर आपको जीमेंस के डिस्वासर में देखने को मिलता है जनरली डिस्वासर में एक प्रॉलम देखा गया है कि जितना भी आप डिसेजन का टैबलेट या पाउडर डालते हैं वो completely dissolve नहीं हो जाता है और कहीं नहीं जाके वो deposit हो जाता है बट जीमेंस के डिस्वासर में आप टैबलेट या पाउडर डालके जैसे इसका डोर क्लोस करते हैं इसके डोर क्लोस होने के बाद वो टैबलेट जो है एक special tray में जाके गिरती है इस special tray में वो proper तरीके से dissolve हो जाती है water में ताकि वो evenly distribute हो जाए आपके सारे utensils में ताकि washing जो है आपको evenly मिले और better मिले लास्में हम लोग बात कर लेते हैं इसकी specification के बारे में तो उसकी मैं अगर dimensions की बात करूँ by default जो dispenser का height आपको मिलता है आपको 845 mm का height मिलता है बट इस dispenser का आप चाहो तो countertop को remove कर सकते हो इसका जो अपर पाट है वो इसको remove करने वाए जो इसका height रहाता है वो आपका 820 mm कर रहाता है तो अगर आपके पास 825 mm का available space है तो इस dispenser वहाँ पर easily place हो जाता है देर हम बात करते हैं इसकी energy consumption के बारे में तो 0.92 kilowatt per hour का इसका power consumption है इसके water consumption की बात करें तो 9.5 liter का इसका water consumption है तो काफी economical यह product है इसकी noise sound की बात करें तो जो noise label इसके आपको मिलता है और 48 decibel का इसमें देखने को मिल जाता है इस machine के में अगर net weight की बात करूँ तो 51.04 kg के इसके अंदर आपको net weight देखने को मिल जाता है फिर आप बात करते हैं इसकी warranty की तो 2 year का इसके अंदर आपको comprehensive warranty और 10 year के इसके अंदर आपको interest warranty मिलता है 10 साल ता अगर कहीं भी inner वाले part में कहीं rust लगता है तो आप brand से claim कर सकते है last but not the least इसके अंदर आपको money back guarantee मिलती है आप Siemens का dispenser purchase कीजिए उसको 15 days use कीजिए अगर आपको satisfactory result नहीं मिलते है आप चाहो तो इसको dispenser को return करके अपना money refund भी कर सकते है इसका better जानकारी आपको Siemens की dispenser की website पर आपको देखने को मिल जाता है